Hello friends, Gavran Tadka recipe में मैं वर्षा येवले आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने वाले हैं लौकी की बर्फी। आप देख ही सकते हो कितनी बढ़िया और मस्त यहाँ पे ये लौकी की बर्फी बनी है। अब तो सावन का महीना शुरू है, सावन के महीने में हम ज़रूर से लौकी का हलवा या लौकी की बर्फी बनाते हैं और ये बर्फी आप व्रत में भी खा सकते हो। और आप देख सकते हो ये बिल्कुल मार्केट जैसी बर्फ़ी तैयार हुई है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। अब मैं आपको एक बर्फ़ी का टुकड़ा भी निकाल के दिखाती हूँ किस तरह से हमारी बर्फ़ी तैयार हो चुकी है। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया टेक्सचर, कलर और कितनी मस्त यहाँ पे हमारी दानेदार बर्फी बन के तैयार है। चलिए फिर रेसिपी देखते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 1 किलो कद्दू लिए हैं। कद्दू को अच्छे से मैंने धो लिया है, आप देख सकते हो। और बहुत छोटे भी नहीं, बहुत बड़े भी नहीं, मीडियम साइज़ के कद्दू यहाँ पे मैंने लिए हैं। अब सबसे पहले हम कद्दू को छील लेंगे। ऊपर का जो कद्दू का छिलका होता है वो निकाल लेते हैं। मैंने कद्दू का छिलका निकाल लिया है। आगे का और पीछे का हम थोड़ा थोड़ा कद्दू का पार्ट निकाल लेंगे। फिर कद्दू के 4-5 पीसेस में पीस कर लेंगे। और कद्दू को हमें बीचों बीच से कट करना है और जो बीज वाला कद्दू का हिस्सा रहता है वो हमें निकाल लेना है। बाकी के भी कद्दू हमें इसी तरह के छील के कट करके और बीच में से जो हिस्सा रहता है ना बीज वाला वो निकाल लेना है। आप देख सकते हो मैंने किस तरह से निकाला है। बाकी के भी कद्दू इस तरह से हम करके लेंगे। और कद्दू इस तरह से करने के बाद हमें सीधे पानी में डाल देने हैं, नहीं तो कद्दू जल्दी से काला पड़ जाता है। यहाँ पे मैंने सब कद्दू अच्छे से छील लिए, फिर उसके पीस कट कर लिए। सब यहाँ पे मेरे रेडी हो चुके हैं। अब इनको हमें कद्दूकस करना है। कद्दूकस करते समय ध्यान से कर लीजिएगा, वो बहुत हाथ से फिसल जाता है तो कद्दूकस लगने का बहुत डर रहता है। तो कद्दूकस अच्छे से पकड़ के फिर इसको कद्दूकस कर लीजिएगा। तो सब हम लौकी को कद्दूकस कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने सब लौकी कद्दूकस कर ली है, आप देख सकते हो। तो अब आगे की प्रोसेस करते हैं। गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में हम पहले 2-3 चम्मच घी डाल देते हैं। अब घी में हम कद्दूकस की हुई लौकी डाल देंगे और लौकी को हमें 10-15 मिनट अच्छे से घी में मीडियम गैस के ऊपर भूनना है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से लौकी को 10-15 मिनट भून लिया है। तो आप देख सकते हो किस तरह से हमारी लौकी हो चुकी है। तो अब इसमें हम शक्कर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ की एक कटोरी शक्कर ली है। आपको मीठा कितना पसंद है उसके हिसाब से आप यहाँ शक्कर का यूज़ कर सकते हो। और शक्कर के साथ फिर से हम ये लौकी भून लेते हैं।
तो यहाँ पे हमारी लौकी के साथ शुगर अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो अब इसमें हम ग्रीन कलर डालेंगे, ग्रीन फूड कलर डालेंगे। तो इससे हमारे बर्फ़ी में कलर अच्छा आएगा और मार्केट जैसे हमारी बर्फ़ी लगेगी। तो अब इसमें मैं एक कटोरी नारियल का बुरादा डाल रही हूँ। तो नारियल के बुरादे से लौकी की बर्फ़ी बहुत अच्छी टेक्सचर और दिखने में भी अच्छी बनती है और खाने में भी और ज़्यादा टेस्ट लगती है। और आधी कटोरी मैंने मिल्क पाउडर डाली है और आधा चम्मच इलायची पाउडर डाली है। तो मिल्क पाउडर 10-10 रुपये वाला जो पैकेट आता है ना, उसके मैंने 3 पैकेट डाले हैं। और नारियल का बुरादा तो कहीं भी दुकान पे मिल ही जाता है, आपके पास ना मिले तो आप सीधा हमारे पास जो नारियल रहता है सूखा वो कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। या आपको पसंद ना हो कद्दू की बर्फ़ी में नारियल का बुरादा तो मत डालिए, सिर्फ कद्दू की भी बर्फ़ी बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कलर डालने के बाद नारियल का बुरादा फिर मिल्क पाउडर सब चीज़ें हम ये कद्दू के साथ मिक्स कर लेते हैं अच्छे से 2-4 मिनट। 6-7 मिनट मैंने अच्छे से मिठाई को चलाया है हमारे बर्फ़ी के बैटर को। तो 6-7 मिनट के बाद आप देख सकते हो किस तरह से हमारा ये बर्फ़ी का बैटर तैयार हो चुका है। जो शुगर का पानी है पूरी तरह से सूख चुका है और मिठाई में कलर भी कितना बढ़िया आया है। तो इससे भी डार्क आपको अगर ग्रीन कलर चाहिए तो आपके हिसाब से आप इसमें और 1-2 बूंदे ऐड कर सकते हो, या इतना नहीं चाहिए तो इससे कम डाल सकते हो। तो यहाँ पे हमारे बर्फ़ी का बैटर तैयार हो चुका है, तो इसको सेट करने में ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक डिब्बा लिया है मिठाई सेट करने के लिए, उसके ऊपर मैंने एल्यूमिनियम पेपर डाल दिया है, सेट कर लिया है। आपके पास इस तरह का डिब्बा ना हो तो भी चलेगा, आप सीधे अपनी जो भी थाली रहती है ना उसमें आप ये मिठाई सेट कर सकते हो। तो उसमें भी बढ़िया तरीके से ये मिठाई सेट हो जाती है। डिब्बे में हम हमारे मिठाई का बैटर डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने बैटर डाल दिया है और बैटर को हम अच्छी तरह से सेट करके ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा मिठाई का बैटर अच्छे से सेट हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने मिठाई का बैटर अच्छे से सेट कर लिया है। ऊपर से मैं कटोरी से इसको फिनिशिंग दे देती हूँ। तो इसमें मैंने कुछ ना खरबूजे के बीज भी डाले थे। तो जब मैं मिठाई डब्बे में भर रही थी तभी उसमें मैंने थोड़े से खरबूजे के बीज ऐड कर लिए थे, तो वो दिखाना मैं भूल गई थी। तो यहाँ पे मैंने ये मिठाई अच्छे से सेट कर ली है। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये हमारी मिठाई सेट हो चुकी है। तो अभी इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। आपको ड्राई फ्रूट में जो जो ड्राई फ्रूट पसंद है यहाँ पे आप ये डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने बादाम लिए है जिसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। बादाम को भी हम कटोरी से अच्छे से मिठाई के ऊपर सेट कर लेंगे।
बादाम सेट करने के बाद मैंने थोड़ा सा चांदी का वर्क भी मिठाई के ऊपर लगा लिया। तो यहाँ पे मैंने 1 घंटे तक मिठाई सेट कर ली है। तो 1 घंटे के बाद हम ये मिठाई निकाल लेते हैं। आपके पास टाइम हो तो 2-2.5 घंटे भी आप इसको सेट करने में रख सकते हो, तो इससे भी और ज़्यादा बढ़िया ये मिठाई सेट होंगी। वैसे तो 1 घंटे में भी आप देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से ये मिठाई सेट हुई। और मैंने इसको फ्रिज में भी नहीं रखा था, सीधे ऐसे ही रख दिया था, तो तभी भी वो इतने बढ़िया तरीके से 1 घंटे के बीच में हमारी मिठाई सेट हो चुकी है। मैंने नीचे का पेपर निकाल लिया है, तो आप देख सकते हो कितनी मस्त हमारे यहाँ पे ये लौकी की बर्फ़ी तैयार हो चुकी है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। आपको ये लौकी की बर्फ़ी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और आप देख सकते हो ये कितनी बढ़िया तरीके से हमारी बर्फ़ी कट हो चुकी है, बिल्कुल मार्केट जैसी यहाँ पे ये लौकी की बर्फ़ी हमारी तैयार हो चुकी है। तो आप मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।